हेलो दोस्तों, एक बार दोबारा से आप सभी का स्वागत करता हूँ आपके अपने चैनल vivek rana stocks पर। दोस्तों, अगर आप इस चैनल को फर्स्ट टाइम देख रहे हो तो आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि चैनल को सब्सक्राइब कर लो, साथ में बेल को दबाना ना भूलना ताकि आप हमारे सभी नोटिफिकेशन रिसीव कर पाओ सबसे पहले। और दोस्तों, साथ में आप हमें इंस्टाग्राम में फॉलो कर लेना और टेलीग्राम में सबसे पहले कर लेना, क्योंकि कुछ भी अपडेट होगा तो मैं वहाँ पर आपको दे देता हूँ। दोस्तों, बात करेंगे best penny stock to buy now, ठीक है। दोस्तों, पचास पैसे का डेट फ्री पेनी स्टॉक है, मात्र केवल हज़ार शेयर्स खरीद के छोड़ दो, ठीक है। टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, पेनी स्टॉक में इतना ही इन्वेस्ट किया करो, राइट। बहुत सारे लोग मुझे बार बार क्वेश्चन करके पूछते रहते हैं, सर आपने एक पेनी स्टॉक दिया था, ठीक है, उसमें क्या करें। दोस्तों, मुझे एक बात समझ नहीं आती है, जो भी आपको पेनी स्टॉक मैं देता हूँ, ठीक है, ठीक है, ये जो भी पेनी स्टॉक की मैं बात करूँगा उसका स्टॉक का नाम आपको भी दिख जाएगा। सत्रह अठारह पैसे के आसपास दिया था, वहाँ से स्टॉक ऑलमोस्ट साठ पैसे तक गया, ठीक है, तीन सौ परसेंट की रिटर्न दी, ठीक है। और बहुत लोगों ने मेरे ख्याल से इसको बाद में बाय किया, ठीक है। मैंने आपको बहुत बार स्टॉक में बोला है, मैं अगर आपको पेनी स्टॉक दूं या लार्ज कैप स्टॉक दूं या long term इन्वेस्टमेंट के स्टॉक दूं, सबसे पहले आप अपनी रिसर्च ऐड करो। और दूसरी बात, अगर आप बाय कर भी रहे हो ना, तो हमेशा दो चीज़ों को फॉलो करो। What is your risk, ठीक है, आपका रिस्क मैनेजमेंट कितना है, and second is money management. आपने कभी कोई भी किसी भी एंट्री अगर आप लेते हो, किसी स्टॉक में भी एंट्री लेते हो, हमेशा दिमाग में ये दो बातें ध्यान रखे करो। बिफोर टेकिंग एनी ट्रेड या बिफोर टेकिंग एनी इन्वेस्टमेंट, आपको ध्यान रखना चाहिए कि आपका रिस्क कितना है, ठीक है। और हमेशा मैं आपको कहता हूँ, देखो मैं जो भी इन्वेस्टमेंट कर रहा हूँ Penny Stocks में या long term इन्वेस्टमेंट, मुझे अपना कैपिटल का साइज पता है, राइट, मुझे अपना मनी मैनेजमेंट पता है, ठीक है। जैसे मैंने आपको बहुत सारे स्टॉक दिए, केना कंस्ट्रक्शन दिया है, आर वी एन एल दिया है, ठीक है, मैंने आपको बहुत सारे पेनी स्टॉक दिए, मुझे बिल्कुल टेंशन नहीं है, ठीक है। और आप भी अगर ऐसा दिमाग लगा के इन्वेस्टमेंट करोगे ना, विदाउट एनी टेंशन, आपका पैसा ग्रो होगा और धीरे धीरे करके ग्रो होगा और आपको टेंशन ही नहीं होगी। उस पैसे का क्या फ़ायदा जो बा-, बार बार आपको हर दिन पैनिक दे, ठीक है। मान लो आपका जो पेनी स्टॉक आपने आज बाय किया है, ठीक है, पचास पैसे में, दस पैसे में, अभी एक एग्जांपल दिखाऊंगा आपको, जो एक पेनी स्टॉक था दस पैसे का, सत्तर पैसे का, आज वो एक सौ साठ रुपये के आसपास ट्रेड कर रहा है। मान लो आपको रिटर्न आ भी गई इतनी, ठीक है, तो उस पैसे का क्या फ़ायदा जो आपको उतनी टेंशन दे के बनाया हो आपने, समझ पा रहे हो। हैप्पीनेस कहाँ है फिर लाइफ में, है ही नहीं। तो भाई पेनी स्टॉक में उतना ही इन्वेस्ट करो जितनी आपकी जेब अलाउ करती है और जितना पैनी है, नाम ही पैनी है तो समझो पैनी में पैनी ही लगाना है, ठीक है। तो छोटा मोटा अमाउंट लगा के भूल जाओ long term के लिए, ठीक है। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि पेनी स्टॉक में इन्वेस्टमेंट मत करो, करो, लेकिन हमेशा रूल को फॉलो करो। जो टू परसेंट का रूल बताया गया है उसको फॉलो करो। टू परसेंट का रूल मतलब जो भी आपकी कैपिटल है या सैलरी है उसका दो परसेंट इन्वेस्टमेंट करो, तभी आप सक्सेसफुल हो पाओगे पेनी स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करने के लिए। अगर आप ये नहीं फॉलो करते हो, अगर आपने पूरा का पूरा एक रुपये, जैसे मान लिया आप सौ रुपये आपके जेब में पड़े, आपने सौ रुपये का सौ रुपये आपने एक स्टॉक में इन्वेस्टमेंट कर दी, तो भाई आप पक्का डूबोगे, ठीक है। हर दिन आपको नींद नहीं आने वाली रात को, और हर दिन आपको पैनिक अटैक आएंगे जब वो रेड में जाएगा।
तो अगर उस पैनिक अटैक से बचना है तो बहुत सिंपल लॉजिक है, दो परसेंट को हर स्टॉक में मात्र दो परसेंट पाँच परसेंट इन्वेस्टमेंट करो और भूल जाओ, रात को चैन की नींद भी आएगी और सुबह उठ के मज़ा भी आएगा, ठीक है। तो भाई छोटा सा ज्ञान देना था क्योंकि बहुत सारे लोग गलती करते जाते हैं, बार बार यही गलती करते हैं और मैं नहीं चाहता कि अगर आप मेरा चैनल देख रहे हो तो ये गलती करो, ठीक है। अब आगे बढ़ता हूँ भाई, किस पेनी स्टॉक की मैं बात कर रहा हूँ जो हमें अच्छे रिटर्न दे रहा है। मैं आपको एक लॉजिक दिखाता हूँ कि पेनी स्टॉक को सिलेक्शन किया कैसे किया जाता है। अगर आपको कोई पेनी स्टॉक बाय करना है जो दस पैसे बीस पैसे पे ट्रेड कर रहा है तो आप उसमें इन्वेस्टमेंट कैसे करो, उसका तरीका बता रहा हूँ आज, ध्यान ध्यान से सुन लो। और मैं चाहता हूँ इस वीडियो को फेसबुक, ट्विटर, टेलीग्राम, इंस्टाग्राम जहाँ आप शेयर कर सकते हो वहाँ शेयर कर दो। और जैसे मैंने आपको बताया इस संडे को मैं क्लास लेने जा रहा, जा रहा हूँ फ्री ऑफ कॉस्ट, ठीक है। बहुत सारे लोग कहते हैं सर आप हमें पेड क्लासेस दे दीजिए, आप निफ्टी के लेवल्स कैसे निकालते हो दे दीजिए। तो मैं फ्री ऑफ कॉस्ट क्लास लेने जा रहा हूँ फ्री, ठीक है। मैं उसमें ये तो रिवील नहीं करूँगा कि मैं कैसे क्या करता हूँ, लेकिन हाँ धीरे धीरे करके हर चीज़ प्लॉट करते जाएंगे। हर संडे क्लास होगी, हर हर संडे नहीं हो पाएगी तो हर दो दो हफ्ते में एक बार कर लेंगे। और ये उनके लिए होगी जो वीडियो को शेयर करेगा फेसबुक में, ट्विटर में, टेलीग्राम में, इंस्टाग्राम में, व्हाट्सएप में, और मुझे टैग करेगा और साथ में मुझे स्क्रीनशॉट डीएम कर देगा मेरे इंस्टाग्राम आईडी वी आर स्टॉक्स पर। अगर आप ये काम करते हो तो डेफिनेटली आपको उस क्लास में इंक्लूड किया जाएगा फ्री ऑफ कॉस्ट। जो आप स्टॉक बोलोगे उसके ऊपर वीडियो भी बना के अपडेट करता रहूँगा बार बार, ठीक है। तो भाई ये था छोटा सा अपडेट। अब बढ़ते हैं हमारे स्टॉक की तरफ, जिस स्टॉक की मैं बात कर रहा हूँ कि स्टॉक को आपको कैसे पेनी स्टॉक को पहचानना चाहिए कि हमें स्टॉक को बाय करना चाहिए, ठीक है। तो देख लो एक बार। तो दोस्तों आप देख सकते हो जिस पेनी स्टॉक की मैं बात कर रहा हूँ जो पचास पैसे के आसपास ट्रेड कर रहा है, उसका नाम India Infotech and Software Limited है। शॉर्ट फॉर्म में INDINFO आप बोल सकते हो। तो दोस्तों देख सकते हो लगातार फाइव डेज से स्टॉक एक रेंज में ट्रेड कर रहा है, वो भी कर रहा है किस रेंज में, फोर्टी नाइन पैसे, ठीक है। तो दोस्तों जब भी कोई स्टॉक एक रेंज में ट्रेड कर रहा हो, सेम प्राइस में ट्रेड कर रहा हो कुछ सही सालों से, कुछ महीनों से, तो वो एक बाय प्राइस बनता है ऊपर जाने के लिए। कैसे मैं बोल रहा हूँ, इसको बोलते हैं, आप बोल सकते हो यहाँ पर स्टॉक को एक्युमुलेट किया जा रहा है, ठीक है। लोग उसको बाय कर रहे हैं और होल्ड कर रहे हैं, कोई भी, ठीक है। कभी भी आपको ऐसा कुछ देखे पेनी स्टॉक में जो एक रुपये से नीचे ट्रेड कर रहा हो तो डेफिनेटली आप उसमें इन्वेस्टमेंट कर सकते हो। लेकिन इन्वेस्टमेंट कैसे करना है मैंने आपको बतलाया, दो परसेंट का रूल फॉलो करना है। मैं आपको पास का स्टॉक का चार्ट बता रहा हूँ। जब मैंने आपको स्टॉक सत्रह पैसे के आसपास दिया था ना, तो मैंने आपको क्यों दिया था, मैंने आपको इसलिए दिया था कंपनी के प्रॉफिट शानदार नहीं थे, कंपनी के प्रमोटर होल्डिंग मात्र उन्नीस परसेंट के आसपास है, कंपनी का प्रॉफिट मात्र बत्तीस लाख के आसपास है, ठीक है। तभी मैंने आपको स्टॉक दिया था। क्यों दिया था उसका रीजन समझो, प्राइस एक्शन। दोस्तों देख सकते हो ये स्टॉक लगातार अपना सत्रह पैसे के आसपास ही ट्रेड कर रहा था इधर, इसलिए मैंने आपको स्टॉक रिकमेंड और सजेस्ट किया था, ठीक है। तो भाई आपको भी ऐसा कुछ ढूंढना जो आपको एक टाइट रेंज में ट्रेड कर रहा हो और डेफिनेटली आप उसमें इन्वेस्टमेंट करके भूल सकते हो। अगर आपको और जानना है कि मैंने कैसे सिलेक्शन किया तो लेके चलता हूँ जीरोधा के चार्ट की तरफ। यहाँ पर आपको शायद कुछ प्राइस नहीं देखने को मिल रहा होगा, यहाँ पर से आपको लकीर दिख रही है, लाइन दिख रही है। तो मैं आप लेके चलता हूँ प्राइस की तरफ जीरोधा के चार्ट में।
तो दोस्तों देख सकते हो मैंने INDINFO का चार्ट खुला हुआ है, ठीक है दोस्तों। आप, आप ध्यान से आप देखना दोस्तों, ये मैं इसकी बात कर रहा हूँ। अगर आप थोड़ा पास का चार्ट देखोगे, मेरे पास तो अभी जून तक का चार्ट है, अगर आप पास का चार्ट देखोगे एक साल का पुराना 2020 का, तो दोस्तों देख सकते हो ये जो आपको दिख रहा है ये दोस्तों ये होता है यहाँ पर एक्युमुलेट किया गया है स्टॉक को। जब भी आपको कम से कम 3 से 4 महीने का ऐसा पीरियड दिखे तो भाई आंखें बंद करके स्टॉक को बाय कर लो, पेनी स्टॉक खासकर आपको एक मल्टी बैगर रिटर्न देके जाएगा। दोस्तों ध्यान से देखो, ये स्टॉक दोबारा से ऊपर गया और सेम प्राइस में सपोर्ट लेके यहाँ ट्रेडिंग हुई थी। देख सकते हो यहाँ पर बाय बाय और सेल हो रहा था, ठीक है, यहाँ बाय सेल हो रहा था। बाय सेल होने के बाद स्टॉक आपका रॉकेट हो गया और स्टॉक ने 60 पैसे का हाई लगा दिया, ऑलमोस्ट 300% की रिटर्न देके गया स्टॉक। और दोस्तों दोबारा से स्टॉक में देख सकते हो वही काम हो रहा है, ठीक है, वही काम हो रहा है, ठीक है। तो भाई सेम पैटर्न बन रहा है। ये पैटर्न आप कम से कम 1 से 2 महीने तक यहाँ होना चाहिए। अगर 1 से 2 महीने तक ये स्टॉक इस प्राइस में ट्रेड कर लेता है तो डेफिनेटली भाई ये स्टॉक इस प्राइस से भी रॉकेट हो सकता है। थोड़ी स्टॉक के बारे में आपको मैं खबरें बता देता हूँ कि स्टॉक रॉकेट क्यों हो सकता है। जैसे आपको पता है स्टॉक ने 250 करोड़ का राइट इशू लाने की विचार सोच रहा है और साथ में नए बिजनेसेस में एंटर कर रहा है ये स्टॉक। तो डेफिनेटली भाई स्टॉक को रडार में रख सकते हो। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि भाई पूरी पूरी कैपिटल लगा दो, कैपिटल लगाने की आवश्यकता बिल्कुल भी नहीं। अगर लगाओगे तो आपसे बड़ा मूर्ख व्यक्ति कोई नहीं होगा। मैं आपको ये कह रहा हूँ, आपका जो भी, जो भी आप, जो भी आप दारू सिगरेट सुट्टे में उड़ा देते हो ना, वो भूल के लगा के भूल जाओ, ठीक है। और 2% का रूल को फॉलो करो, डेफिनेटली भैया वो आपको स्टॉक मार्केट में बहुत अच्छा व्यक्ति बना सकता है अगर आप 2% के रूल को फॉलो नहीं करते हो, ठीक है। तो भाई डेफिनेटली फॉलो करो अगर आपको एक अच्छी रिटर्न चाहिए पेनी स्टॉक से। तो भाई इस स्टॉक को रडार में रखो। अगर ये स्टॉक नीचे गिरता है तो घबराना नहीं है। अगर पेनी स्टॉक आपका जीरो भी हो जाता है तो कोई टेंशन नहीं है मेरे भाई। क्या बात है, कितना रुपये लगाया आपने, छोटा सा अमाउंट लगाओ, डाइवर्सिफाई करो और आगे बढ़ जाओ, ठीक है। बार बार स्टॉक को देखने की आवश्यकता नहीं है। अगर स्टॉक अगर यहाँ से अगर मान लो जो ये स्टॉक अभी 60 पैसे चल रहा है, ये अगर जीरो भी हो जाता है तो क्या टेंशन है, क्या टेंशन है। अगर आपने मनी मैनेजमेंट फॉलो किया तो कोई टेंशन नहीं है अगर जीरो भी हो जाता है। भाई आपको ऐसे ऐसे पेनी स्टॉक दिखाऊंगा जो 60 पे 70 पैसे से एक बार 60-70 पैसे का बार ट्रेड करते थे और आज की डेट में दो सौ, दो सौ, तीन सौ, तीन सौ रुपये ट्रेड कर रहे हैं। तो भाई अगर एक पेनी स्टॉक में हमें अगर मान लो 10 पेनी स्टॉक आपने सिलेक्शन करे, 10 का 100 करे आपने, मान लो 100 में से आपके 90 जीरो हो गए, लेकिन 10 ने आपको मल्टीबैगर रिटर्न दे दी, ठीक है, जो हज़ार, दो हज़ार, दस हज़ार गुना हो गए, तो आपका पैसा भैया 100 गुना, 200 गुना हो गया ऑलरेडी। और क्या चाहिए। मैं आपको एक एग्जांपल दिखा देता हूँ। एक भाई ने हमें नीचे कमेंट करके इस स्टॉक में लगातार पूछने में लगे, तो उसी के सारे आपको एक, एक लाइव एग्जाम्पल दिखा देता हूँ, लाइव डेमो बोल सकते हो। तो देखो आप, तो दोस्तों देख सकते हैं ये ब्लैक रोज़ इंडस्ट्री लिमिटेड है, ये भी बीएसई में लिस्टेड कंपनी है। एक दोस्त ने कमेंट किया था, ठीक है। स्टॉक का चार्ट देखो आप, ठीक है। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि हर कंपनी ऐसा हो जाएगी, भाई दोस्तों हो जाती है, हर कंपनी तो नहीं होगी, लेकिन भैया जो पेनी स्टॉक आप बाय करोगे, धीरे धीरे करके एक्युमुलेट करोगे, डेफिनेटली 10 में से 9 कंपनी अगर फेल होगी तो एक कंपनी आपको पैसा बना के देगी, ठीक है। मैं तो एक बैड एक्सपीरियंस लेके चल रहा हूँ, 9 बोला मैंने, ठीक है। आप उसको 50-50 भी कर सकते हो। और दोस्तों देख सकते हो मैक्स चार्ट अगर स्टॉक का देखते हो दोस्तों देख सकते हो यहाँ पर उन्नीस सौ निन्यानवे के आसपास स्टॉक मात्र पचास पैसे के आसपास ट्रेड कर रहा था, पचास पचास पैसे के आसपास, ठीक है। और आज की डेट में स्टॉक की वैल्यू एक सौ तिरपन रुपये, एक सौ बासठ रुपये है। बात को समझो, ठीक है। और दोस्तों देखिए, ये स्टॉक अगर पचास पैसे ट्रेड कर रहा था तो एक बार में ही ये स्टॉक रॉकेट नहीं हो गया, इसको ऑलमोस्ट बीस साल लग गया एक सौ एक सौ साठ रुपये के प्राइस में आने में, ठीक है। स्टॉक दोबारा से ऊपर गया दो हज़ार साठ में, देख सकते हो पाँच रुपये आठ रुपये तक गया। बहुत लोगों की तो यहीं सांस फूल जाएगी, आठ रुपये में जाएगा तो प्रॉफिट बुकिंग कर लेंगे। आपको प्रॉफिट बुकिंग नहीं करनी है अगर आठ रुपये जाएगा। जो भी पेनी स्टॉक मैं आपको दे रहा हूँ ना, मेरा जो उसका टारगेट है भाई, मुझे चाहिए कम से कम हज़ार रुपये, पाँच सौ रुपये का टारगेट, ठीक है। तो मैंने इस प्रकार से मनी मैनेजमेंट को फॉलो करते हुए टू परसेंट का रूल बताया ना, जो आपको सैलरी का, वो इन्वेस्टमेंट किया है पेनी स्टॉक में, ठीक है। अब आपकी जो भी सैलरी एक लाख रुपए कमाते हो महीने के, दस लाख कमाती हो, दो रुपये कमाती हो, उसका भी दो परसेंट निकाल के इन्वेस्ट कर दो। क्या पता जो दो रुपये अभी आज इन्वेस्ट कर रहे हो, कल की डेट में दो हज़ार रुपये हो जाए, दो लाख रुपये हो जाए, ठीक है। तो दो परसेंट का रूल फॉलो करो। तो दोस्तों यहाँ पर आपकी सांस फूल जाती, आप प्रॉफिट बुक कर लेते और स्टॉक दोबारा नीचे आया। अब देख सकते हो नीचे कितना आया, दोबारा दो रुपये आया, फिर दोबारा ऊपर गया, दोबारा भी छः रुपये तक गया, दोबारा आपकी सांस फूल जाती, क्योंकि आपने मनी मैनेजमेंट फॉलो नहीं किया है। तो स्टॉक दोबारा देखो तो ऊपर गया छब्बीस रुपये तक। आप मेरे ख्याल से यहाँ पर प्रॉफिट प्रॉफिट बुकिंग करके भाग जाते हैं, लेकिन मैं नहीं जाऊँगा क्योंकि मुझे मेरा टारगेट पता है दो सौ तीन सौ रुपये मैं कि वेट करूँगा मेरे Penny Stocks में, या मेरा पैसा जीरो होगा या मुझे एक अच्छी रिटर्न देके जाएगा, ठीक है। बहुत लोग मेरे ख्याल से छब्बीस रुपये में निकल जाते, लेकिन स्टॉक देखिए आज अगर छब्बीस में निकलते, आज कितने में चल रहा है, आज चल रहा है एक सौ तिरसठ रुपये का हाई लगा है। और बहुत सारे लोग अभी भी सोच रहे होंगे मैं तो भाई इस पेनी स्टॉक से निकल जाता हूँ। निकलना क्यों है, बैठे रहो अगर किसी ने होल्ड करा हुआ है। तो ये तरीका आपको अपनाना है। और मैंने आपको एक तरीका बताया जिस पेनी स्टॉक में अगर मान लो आपने इन्वेस्टमेंट करी है, ठीक है, जो भी आपने इन्वेस्टमेंट करी है, अगर आपको वन एक्स की रिटर्न दिखे, वन एक्स मतलब सौ परसेंट की रिटर्न दिखे, प्रॉफिट बुक करो, अपना जो कैपिटल आपने निकाल लगाया है उसको निकाल लो, ठीक है। बाकी जो प्रॉफिट है उसको रहने दो long term के लिए, या तो जीरो होगा या आपको वो पैसा दस हज़ार गुना बीस हज़ार गुना बना के देगा। तो भाई अब आप सोच लो कि आपको क्या करना है। अगर दोस्तों अगर एग्जांपल देता हूँ बिटकॉइन का, बिटकॉइन भी पहले एक रुपये के आसपास ट्रेड करता था, एक one U S D, two U S D के आसपास, और आज की डेट में इकसठ हज़ार डॉलर का है। तो दोस्तों सोचो जिसने एक एक डॉलर के आसपास स्टॉक को बाय किया होगा, अगर उसने अभी तक होल्ड करा होगा तो आज उसकी वैल्यू क्या होगी, ठीक है। तो अगर आप बीच में बार बार देखते देखते स्टॉक को देखते रहोगे ना तो कुछ नहीं होने वाला। आपको भूल जाना है पेनी स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करके, बार बार मत देखो। यही आपके साथ ज्ञान शेयर करना था, इसलिए इस वीडियो बनाया था भाई। अगर आपको कुछ समझ आया तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना, ठीक है। और अगर आपको क्लास में इंक्लूड होना है संडे को या अगले संडे को जब भी हो तो होगा, तो भाई शेयर कर दो फेसबुक ट्विटर टेलीग्राम अभी के अभी, और वीडियो में लाइक कर देना। जो भी आपका कमेंट है नीचे कमेंट करके बता सकते हो वीडियो कैसा लगा। थोड़ा अनप्लान्ड वीडियो था, मैंने ऐसे ही बना दिया, ठीक है, जो मेरे दिमाग में आया मैंने रियल एंड रॉ करके वीडियो अपलोड कर दिया है, ठीक है। रॉ एंड रियल है, ना एडिट होगा ना कुछ होगा। तो अगर अच्छा लगा ऐसा फॉर्मेट तो भाई बताओ, नहीं अच्छा लगा तब भी बताओ। चलो बाय बाय, जय हिंद।